पाट का शीर्षक है थप रूटी थप दाल परदा खुलने पर बच्चे खेलते हुए दिखाई पड़ते हैं सब बच्चे हला मचाते हसते हुए बड़े उत्सा के साथ खेल रहे हैं अचानक मुन्नी अपने घर से भागी भागी वहां आती है और नीना को पुकारती है नीना खेल छोड़ कर सामने एक किनारे पर आ जाती है पीछे बच्चों का खेल चलता रहता है मुन्नी पुकार कर ओ नीना नीना सुन क्यों क्या बात है मुन्नी देख नीना आज मैंने अम्मा से आटा घी दाल दही साग चीनी मक्षन सब चीजे ले ली हैं चल रोटी का खेल खेलेंगे हाँ खूब मज़ा आएगा चलो उन लोगों को भी बुला लें अरे चुनू हाँ सुनो अब इस खेल को खेलते तो बहुत देर हो गई चलो अब रोटी का खेल खेले हाँ हाँ ये ठीक है अच्छा अच्छा चलो देख चुनो हाँ तू और टिंकु बाजार से साख सबजी लाने का काम करना नहीं मुनी इन दोनों से दाल बनवाएंगे जब इनसे आग तक नहीं चलेगी तब मजाएगा तो क्या तू समझती है हम आग नहीं जला सकते चल रे टिंकु हाँ आज इने दाल बना कर दिखाई देंगे क्यों हाँ दोस्त देख लेंगे तो सर्ला तू क्या करेगी भाई मैं तो दही का मठा चला दूंगी और तर्ला तू मैं मैं तेरे संग रोटी बनाऊंगी ठीक है मैं बिल्ली बन जाती हूँ खूब मजा आएगा तुम्हारी सारी चीजे खा जाओंगी मठा चलाने की हांडी लेकर अभिने के साथ सर्ला और तर्ला रंगमंच पर आती हैं फिर गगरी उतारने का और रई से मठा चलाने का अभिने करती हैं एक बच्चा रोता हुआ मा के पास आता है वो उसे मखन देने का अभिने करती हैं और प्यार से पास में बिठा कर फिर मठा चलाने लगती हैं मुन्नी दोड कर आती है मठा देखने का अभिने करती है मुन्नी वाह खूब चलाया मठा देखूं यह मीठा या खटा क्या देखोगी इस मठे का बढ़िया स्वाद खाकर सब करते हैं याद चुन्नू टिंकू कंधे पर बोज रखे हुए आते हैं ये लो चुन्नू टिंकू आएं देखें क्या तरकारी लाएं चुन्नू बोज उतारते हुए ओहू पीट रही है दुख मुझको लगी करारी भूख मुन्नी मुह मठकाते हुए बच्चो जी भूख लगने से क्या होगा अब पहले तुम आग जलाओ और हांडी में दाल पकाओ अरे हां चल जल्दी से दाल पकाओं बढ़ियों का भी स्वात चकाओं दोनों आग जलाने, फूक मारने और धुएं की वजह से आए आशू पहुचने का अभिने करते हैं फिर दाल और बड़ी पकाते हैं कल्ची से दाल चलाकर चकते हैं कि उंगली जल जाती है उंगली जलने के अभिने के साथ साथ मुन्नी पास आकर इन्हें देखती है टिंकू ने पकाई बढ़िया, चुन्नू ने पकाई दाल टिंकू की बढ़िया जल गई, चुन्नू का बुरा हाल तरला तथा अन्य सहेलियां एक ओर से आती है हाथ कमर पर इस प्रका रखा है, जैसे हाथ में डलिया हो आकर बैठ जाती है फिर गा कर रोटी पकाने का अभिने करती है थप रोटी थप दाल, खाने वाले हो तयार थप रोटी थप दाल, खाने वाले हो तयार ये पंक्तियां दो बार गाई जाने के बाद चुन्नू और टिंकू के दोस्त एक पंक्ती में एक के पीछे एक कदम बढ़ाते हुए बड़ी शान के साथ आकर एक और बैठ जाते हैं फिर लड़कियों की और हाथ फैला कर मांगते हुए गा कर दो बार कहते हैं लाओ रोटी लाओ दाल, लाओ खूब उड़ाए माल मुन्नी और तरला की सहेलियां रोटी की डलिया उठाने का अभिने करती हुई एक पंक्ती में लड़कों के पास आकर उन्हें रोटी देने के अंदाज में दो बार गा कर कहती हैं लेलो रोटी लेलो दाल चकर हमें बताओ हाल लेलो रोटी लेलो दाल चकर हमें बताओ हाल खटा क्या नहीं नहीं मीठा खटा नहीं नहीं मीठा खटा मीठा खटा मीठा आदी खाए आदी रखे अप सोजाए उठकर चक्खे आदी खाए आदी रखे अप सोजाए उठकर चक्खे सब बच्चे सोजाते हैं अचानक बिल्ली की म्याउं सुनाई पड़ती है म्याउ म्याउ बिल्ली का प्रवेश वो चारों और देखती है तो होटों पर जीब को फेर कर बड़ी खुश होकर कहती है म्याउ ओहो मक्खन कितना सारा चट से चट कर करो किनारा आगे बढ़कर उपर उचलती है चीके पर से कुछ चीज लेने का अभिने करती है है चीके पर ये क्या रखा आन रही क्या अगर न चक्खा हाथ बढ़ा कर रोटी निकालते हुए रोटी कैसी गरम गरम है की से चुपड़ी नरम नरम है मक्खन रोटी चावल दाल जी भर खाया कित्ता अमाल और देखो वो मुन्नी चुन्नो टिंको सारे खराते भर रहे बेचारे अब चुपके से सरपट जाओं आल सीयो को सबक सिखाओं बिल्ली जाती है अंगडाई लेकर सरला उठती है और मक्खन के बरतन को खाली देखकर आश्चरिय से चिलाती हुई कहती है ओरे चुन्नो टिंको भाई कहां है मक्खन और मलाई अरे जरा छीके तक जाना और रोटी का पता लगाना हाए रे ना रोटी ना दूद मलाई लगता है बिल्ली ने खाई बिल्ली आई आधी रात खा गई रोटी खा गई भात क्या कहा बिल्ली आई आधी रात खा गई रोटी खा गई भात चलो बिली की धूंड मचाएं फिर चौरी कर मलच काएं ठीक है ठीक है ठीक है बच्चे मिलकर बिली को धूंडने जाते हैं कुछ बच्चे अंदर जाते हैं, बाहर आते हैं कुछ रंगमंच पर सामने की ओर देखते हैं, कभी बैठ कर नीचे जुक कर देखते हैं, और नहीं मिलने का हाव भाव प्रकट करते जाते हैं, तभी तरला सरला चीख कर कहती है, ये लो, मिल गई बिली, मिल गया चोर, करो पिटाई इसकी जोर, बोल, अब खाएगी मेरी रोटी, अब खाएगी मेरी दाल, हाँ, खाऊंगी सो सा बार, जो सो होगे तांग पसार, ये कहकर बिली भागने का प्रेतन करती है, पर सब बच्चे उसे घेर लेते हैं, तीन-चार बार ऐसा करने के बाद बिली घेरा छोड़ कर भाग जाती है, और सारे बच्चे पकड़ो पकड़ो का शोर मचाते हुए उसके पीछे पीछे भागते हैं, थप रूटी थप दाल अभी आप सुन रहे थे कारिक्रम ध्वन्यंकन दीपक पांडे और अमिता भट्टी नर्माण सहयोग दावदेयाल चत्रुवेदी नर्माण वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. प्रस्तुत प्रस्तुत प्रस्तुत